Hello student, myself Dr. Akhilesh Gupta, physiotherapy faculty at Indira Gandhi Institute of Paramedical Sciences. Today we will start our new topic of exercise therapy, that is therapeutic massage. ये आपके थ्योरी और प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों से ही ये इम्पॉर्टेंट है। Definition, तो सबसे पहले जानते हैं कि मसाज होता क्या है। तो massage is a is the soft tissue manipulation technique. It is the application of appropriate manual manipulation of the body's tissue at correct depth and speed to restore normal function. तो अगर हम नॉर्मली बात करें आम बोलचाल की भाषा में, तो मसाज का मतलब हम लोग समझते हैं कि शरीर जब थक जाता है, ठीक है, तो उसको आराम देने के लिए जो हम हाथ या पैर दबाते हैं, ठीक है, उसको हम मसाज बोलते हैं। लेकिन ये थेरेप्यूटिक मसाज है, means treatment point of view से, ठीक है, ये ट्रीटमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से मसाज है। हम अलग-अलग टेक्निक से करते हैं अलग-अलग हिस्सों के लिए, शरीर के अलग-अलग हिस्सों, जहाँ मसल्स ज़्यादा हैं, जहाँ मसल्स कम हैं, जहाँ बोनी स्ट्रक्चर ज़्यादा है, जहाँ बोनी स्ट्रक्चर कम है, ठीक है, जो छोटा इस पार्ट है बॉडी का, जो बड़ा पार्ट है, उसके हिसाब से हम अलग-अलग टेक्निक हम अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं थेराप्यूटिक मसाज। तो ये क्या है, आपका सॉफ्ट टिश्यू मैनिपुलेशन है, यानी कि जो सॉफ्ट टिश्यू आपकी मसल्स, लिगामेंट, टेंडन, ठीक है, मेनली आपकी मसल्स, ठीक है, उसकी अगर हम बात करें तो उसमें अगर कोई गड़बड़ी आती है, ठीक है, तो उसको सही तरीके से ट्रीट करने के तरीके को हम बोलते हैं मसाज, ठीक। It is the application of appropriate manipulation, यानी कि ये कहने मतलब जो हमने बात की ना कि सिर्फ हाथ दबाना, पैर दबाना या सिर्फ दबाना, ठीक है, ठीक, इसको मसाज नहीं बोलते हैं। अप्रोप्रिएट तरीके से अगर किया जाए, ठीक है, एक तो मैनुअल है, मैनुअल का मतलब हाथों से किया जाएगा, ठीक, इसमें कोई मशीन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, मैनुअल मैनिपुलेशन है, ठीक है, किसका, बॉडी टिश्यूज़ का, और एट करेक्ट डेप्थ, यानी कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ सुपरफिशियल किया जा रहा हो या इतना कस के दबा दिया जा रहा है कि दर्द बढ़ जा रहा है या हड्डी तक दर्द पहुंच जा रहा है, ऐसा नहीं, करेक्ट डेप्थ पे होना चाहिए, यानी आपका जो प्रेशर होना चाहिए या दबाने का जो तरीका होना चाहिए मसाज करने का, वो करेक्ट डेप्थ पे होना चाहिए और करेक्ट स्पीड पे भी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मतलब जल्दी जल्दी कर रहे हैं या बहुत आराम आराम से कर रहे हैं, एक, एक नॉर्मल स्पीड, एक करेक्ट स्पीड से भी होना चाहिए, ठीक है, ताकि हम जो फंक्शन नॉर्मल नहीं है या दर्द की वजह से जो वो काम नहीं कर पा रहा है उस बॉडी पार्ट का, उसको हम नॉर्मल फंक्शनिंग में ला सकें, ठीक है। अब इसको कई, जैसे कि हमने बात किया ना कि हमको लगता है कि सिर्फ हाथ पैर दबाना इस मसाज, नहीं, थेरेपेटिक मसाज ये कई तरीकों से होता है और मेनली इसको चार तरीकों में बांटा गया है, ठीक, जिसे हम Classification के अंतर्गत रखते हैं। सबसे पहला है स्ट्रोकिंग, ठीक है, दूसरा है पेट्रिसाज, तीसरा है फ्रिक्शन और चौथा है आपका टैपोटमेंट, ठीक। तो ये तीन चार तरीके हैं आपके मसाज करने के, हम थेरेपेटिक मसाज बोलेंगे इसको, ठीक है, रैदर देन मसाज हम थेरेपेटिक मसाज बोलेंगे। तो मसाज का चार तरीके हैं मेन, और इसके भी अंडर कई आ, क्या नाम है सब डिवीजन होते हैं, कई छोटे छोटे तरीके हैं, जैसे कि स्ट्रोकिंग के अंदर है सुपरफिशियल और एफ्लूराज। नेक्स्ट है पेट्रिसाज। पेट्रिसाज में आपका आता है kneading, picking up, wringing, rolling, shaking. Next है फ्रिक्शन। फ्रिक्शन में दो आते हैं, सर्कुलर और ट्रांसवर्स। नेक्स्ट है आपका टैपोटमेंट। टैपोटमेंट में आपके clapping, hacking, beating, pounding, vibration और टैपिंग आता है। ठीक है, तो इसके बारे में हम विस्तार से जब हम एक एक पढ़ेंगे तो इसके बारे में हम और जानकारी लेंगे, लेकिन अभी हमें बस ये समझना है कि थेरेपेटिक मसाज जो है वो इतने तरीक़ों से किया जाता है। और ये ये जो Classification है ये किस आधार पर है, ये जो मैंने बताया ना, जो हमने बात की थी करेक्ट डेप्थ और करेक्ट स्पीड, तो ये कहने का मतलब है कि जहाँ मसल्स ज़्यादा होंगी, ठीक है, ठीक है, जहाँ मांसपेशियाँ ज़्यादा होंगी, ठीक, वहाँ अलग टेक्निक लगेगी, जहाँ कम होंगी वहाँ अलग लगेगी, जहाँ सरफेस एरिया बड़ा होगा, बॉडी की बात कर रहे हैं, वहाँ अलग टेक्निक लगेगी, जहाँ सरफेस एरिया कम होगा वहाँ अलग लगेगी, जहाँ बोनी हिस्सा ज़्यादा होगा वहाँ अलग लगेगी, जहाँ बोनी हिस्सा कम होगा वहाँ अलग लगेगी। इसके आधार पर यह Classification है। ठीक है, नेक्स्ट है ethics एंड प्रिपरेशन, यानी कि इसके कुछ ethics का मतलब है रूल्स रेगुलेशन होते हैं, ठीक है, और कुछ तैयारियां होती हैं जो हमको मसाज अप्लाई करने से पहले खुद पे और पेशेंट पे तैयारी करनी पड़ती है। ठीक है, जिसमें सबसे पहला है attention to the personal hygiene, appearance and manicure all are important. तो सबसे पहले कहने का मतलब है खुद का, जैसे कि हमेशा हम ये ध्यान रखते हैं कि पेशेंट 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 ऐसा नहीं, या जिसके ऊपर अप्लाई करना है उस सब्जेक्ट के ऊपर नहीं, अपना खुद का भी सबसे पहले हमें ध्यान देना पड़ेगा कि हम साफ सुथरे हों, ठीक है, क्योंकि पेशेंट से डायरेक्ट कांटेक्ट होता है, हमारे यहाँ इक्विपमेंट के थ्रू नहीं, डायरेक्ट हैंड्स का कॉन्टैक्ट होगा पेशेंट के ऊपर, तो इसलिए, ठीक है, इसलिए पर्सनल हाइजीन का ध्यान रखना है, अपीयरेंस का ध्यान रखना है, ठीक है, और मैनिक्योर, मैनिक्योर का मतलब, अपीयरेंस का मतलब है कोई भी ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जिससे पेशेंट को अनकंफर्टेबल हो, जैसे कि नाखून बड़े नहीं होने चाहिए, घड़ी नहीं होनी चाहिए हाथ में, ठीक है, कड़ा नहीं होना चाहिए, अंगूठियाँ नहीं होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें वगैरह वगैरह, ठीक, हमको ध्यान देना रख देना पड़ेगा। Practitioner should wear protected clothing which are easily washable and allow the freedom of motion. कहने का मतलब है हमें टाइट कपड़े इस दौरान नहीं पहनने होंगे, जो अप्लाई करेगा टेक्निक मसाज की प्रैक्टिशनर, ठीक है, उसकी अगर हम बात करें तो उसको प्रोटेक्टेड क्लोथिंग, यानी कि प्रोटेक्टेड क्लोथिंग है मतलब ऐसी क्लोथिंग होनी चाहिए, ठीक है, जो आसानी से साफ़ हो सके, ठीक है, और दूसरा जिसमें फ्रीडम ऑफ मोशन हो, यानी कि हाथ जो हों वो आपके आराम से चल सकें, ठीक, कसा हुआ या टाइट क्लोथिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
Long hair must be restrained, jewelleries which may dangle should be remove. तो जैसा कि हमने पहले बात की थी कि पर्सनल अपीयरेंस, तो यहाँ देखिए आगे long hair must be retain, यानी कि अगर हम बात करें फीमेल और उन मेल्स की जिनके बाल बड़े होते हैं, ठीक है, वो उसको अच्छे से बांध लें, उसको पूरी तरह से कवर कर लें, ठीक है। अगर उनकी कोई ऐसी ज्वेलरी उन्होंने पहन रखी है जो, अ, मसाज टेक्निक के दौरान, अ, बाधा पैदा कर सकती है, डैंगल का मतलब है बाधा पैदा करना यहाँ, ठीक है, उसको हटा दें। The treatment area should be well heated and ventilated. तो कहने का मतलब है कि डायरेक्ट मसाज नहीं अप्लाई करेंगे, उसको पहले थोड़ा सा, अ, वार्म अप करेंगे, ठीक है, वार्म करेंगे यानी कि हल्की सी गर्माहट देंगे, वो किसी भी तरीके से दे सकते हैं, सुपरफिशियल हीटिंग या डीप हीटिंग से, ठीक है, वो हम उसको दे सकते हैं, ठीक, जिससे कि वहाँ का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो अच्छा हो जाए, ठीक है, स्किन थोड़ी सी मॉइस्ट हो जाए, ठीक, और पूरी तरह से वेंटिलेट यानी कवर नहीं होनी चाहिए वो, ये नहीं कि आप कपड़ा पहना और कपड़े के ऊपर से ही देने लगे, नहीं, पूरी तरह से अनकवर्ड होना चाहिए, वेंटिलेटेड होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है the treatment couch must be well padded and should be of adequate height. तो कहने का मतलब है कि आप जिस बेड पे या जिस सरफेस पे उसको लिटा रहे हो वो पूरा गद्देदार होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि पेशेंट को उस पर काफ़ी देर तक लेटना है तो वो गड़ने की भी संभावना हो सकती है, ठीक, तो इसलिए वेल पैडेड होना चाहिए। और जो काउच की हाइट होनी चाहिए, ठीक है, आपके हिसाब से, पेशेंट के हिसाब से नहीं, आपके, यानी कि जो प्रैक्टिशनर है जो अप्लाई करेगा है मसाज टेक्निक, उसके हिसाब से एक एडिक्वेट हाइट पे होनी चाहिए, ना जा बहुत ज़्यादा नीचे होना चाहिए और ना बहुत ज़्यादा ऊंचा होना चाहिए, एटलीस्ट कमर की हाइट तक होना चाहिए। The treatment to be administered should be explain to the patient. तो पेशेंट को आप, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, इससे पहले जब हम स्ट्रेचिंग की बात कर रहे थे तब भी हमने बताया था, ठीक है, और इसमें भी जब भी कोई टेक्निक आप दोगे तो पेशेंट को या कोई भी मशीन लगाओगे, ठीक है, आप पेशेंट को पहले उसके बारे में बताओगे कि मशीन क्या काम करती है, कैसे अप्लाई होता है और उसका, अ, क्या परिणाम निकलेगा, ठीक है, तो पूरा ट्रीटमेंट का प्रोटोकॉल आप उसको बताओगे, ठीक। The outcome of the treatment should be explain to the patient, वही जो हमने बात की कि इससे उसको क्या फ़ायदा मिलेगा, उसके लिए क्या अच्छा है, कैसे ये इसके, अ, जो उसके अंदर, अ, गड़बड़ी है शरीर के अंदर उसको दूर करेगा, ये पूरी उसको बतानी है कि ये ये चेंजेस होंगे आपके शरीर में, इससे ये फ़ायदा मिलेगा आपको, ठीक है, ये सारी चीज़ें उसको बतानी है। Treatment should not be given with dry hands, always use contact material like powder oil to prevent dryness of the skin. तो कहने का मतलब है ट्रीटमेंट कभी भी जब भी आप ट्रीटमेंट दोगे तो सूखे हाथों से नहीं दोगे, यानी कि ऐसा नहीं है कि पेशेंट आया, ठीक है, सारी चीज़ें की आपने और डायरेक्ट मसाज करने लगे, नहीं, अपने हाथों में आप कुछ ऐसा लुब्रिकेंट या कुछ ऐसा मटेरियल लगाओगे जो पेशेंट के शरीर पे जाके, अ, फ्रिक्शन या घर्षण पैदा ना करे या स्मूथली चले, ठीक है, जो आपके हाथों को स्मूथली चलाने के लिए, अ, कारगर हो, ठीक, सहायता करे, वैसी चीज़ें कोई लगा लोगे अपने हाथ पे आप, ठीक है, या तो पेशेंट की बॉडी पे लगा दो डायरेक्ट या अपने हाथ पे लगा लो आप, ठीक है।
ठीक है, ताकि जो पेशेंट की स्किन है या जो आपके हाथ की स्किन है वो ड्राई ना रहे, ठीक है, जिससे पेशेंट को तकलीफ ना हो, ठीक ठीक, इचिंग ना हो, रेडनेस ना बढ़ जाए, ठीक है, ठीक, ये सारी चीज़ें, कोई परेशानी कोई दिक्कत ना हो उसको, ठीक है, किसी तरह की इनकम्फर्टेबल ना हो वो patient. So okay, thank you class, आज के लिए इतना ही।